कुछ लोग पार्टी में रह करके पार्टी के बगावत करते आ रहे हैं कि जो गुलाब जादव है 2015 में जो टिकट मिला वो पैरा सूट उमिदवार थे जब पंचायत में जिलापड़ से चुना दो दो बार लड़ते हैं तो जब पंचायत की जनता नकार देती है उस बिहार खुद अपने आप में नेता है बियार में स्थानी निकाय कोटे से 24 सीटों पर विधान परिसत के चुना होने है और इस चुनाओ के पहले अब सरगर्मिया देखे तेज हो गई है बियार के मदुबनी में इस वक्त हम मौजूद है और मदुबनी से रास्टी ये जन पर आदब पहुंचे थे उन्होंने आपका खुब बढ़ाई किया स्टेज से गुलाब यादब भी राजद में थे अलाकि उन्हें पार्टी में निसकासित कर दिया जिस तरह की बात उन्होंने बताई अब महौल कैसा लग रहा है देखिए पहले से भी महौल अच्छा थे कुछ लोग पार्टी में रह करके पार्टी के बगावत करते आ रहे हैं चाहे वो पिछले बिधान सवा हो चाहे अभी अफ्थानी निकाई कोटे की जो चुनाओ होने जा रहा है उसमें हो तो हमारे नेता अदन्य स्री तेजसी परशाद यादव जी ने सक्त लहजे में बता दिये हैं कि जो लोग बिगत चुनाओं में जो पार्टी गती विधी में जो काम किये हैं उसके खिलाब हम लोग कारवाई किये थे पहले भी और कुछ लोगों के वज़े से अपने ही लो पार्टी में और पार्टी में बयावत करके चुनाओं आज लर रहे हैं उसको आदर्णी स्री लालुत प्रसाद यादव जी के निर्देश पर पार्टी से निसकासित कर दिया गया है निसीत तोड़ जब से निसकासित हुआ है जीत का मार्जिंग बढ़ा है और आदर्णी नेता परतिपर्ट स्री तेजर सी परसाद यादब जी ने, कल हमारी नमांकन सबा में जो आये थे, यहां तमाम पंचाद परति निरी और तमाम राश्टी जनता दल के कारकरता महा कर्वन के कारकरताओं में, सक्स निर्देश दिये हैं, कि यह चुनाओ मिराज नहीं लड रहा है, यह चुनाओ आदर्नी स्री लालो परसाद यादब जी, आदर्नी स्री तेजर स्री परसाद यादब जी, और राश्टी जनता दल महा कर्वन के कारकरता नेता हैं, वो चुनाओ लड रहे हैं, तो इस बातों से लेकर के, तमाम राश्टी जनता दल के चाहने वाले कारकर तो उसका मनोवल बढ़ता है उसा बढ़ता है तो निशी तर्व जिस समय से अधर निशी तेज़श्वी परशा जादा जादा जी मदवनी पढ़ा रहे हैं काफी लोगों में उस्सा है कि महाकर्णोंदनी के पक्षि में हम लोग वोट करेंगे और पंचयत परतिनीदी मिराज आलम भी है तो मिराज आलम को भी हमनों वोट देखर के दीताएंगे कल जब कारिक्रम में तेज़श्वी पहुंचे थे तो हम खुद उस कारिक्रम में फर्स ब्यार के टीम मौजूद थी उन्हें कहा कि तेज़श्वी यादब और लालो यादब भी चुनाव लड़ा है तो जो है वोट अधीक मात्रा में पड़े और जब निता हम लोगों के बीच कारकरताओं के बीच जबाये हैं तो और अपने आप कारकरताओं में एक उत्सा मनोबल बढ़ा है इसमें लोगों में काफी उत्सा है कि हम लोग महागरवंदन के पक्स में बोट करेंगे और चुनाव जिताने के काम करेंगे क्योंकि अभी का प्रिष्टिती जो पंचायत परती निदियों को हुआ है उसमें 80-85% लोग पंचायत परती निदी आरजेटी महागरवन्दन के चाने वाले लोग है तो निश्चित तौर पे जिस तरह से चाने वाले लोग है महागरवन्दन के उस बोट हम लोगों की पक्ष में पड़ जाएगा तो निश्चीत तरफे कहीं कोई लड़ाई नहीं है इस चुनाव में एक तरफा चुनाव होने जा रहा है बहुत बाते हमने सुनी कई उमिदवार ये कह रहा है कि हम चुनाव जीतेंगे तो ये करेंगे वो करेंगे जनप्रतिनीदियों को सम्मान दिलाएंगे मदुबने से अगर मिराज आलम जीते हैं तो जनप्रतिनीदियों के लिए क्या होगा सबसे पहले तो जो उमिदवार कहते हैं कि हम जीतेंगे तो ये करेंगे तो हम उस उमिदवार से कहना चाहते हैं उसमें दो उमिर्वार पहले से चुनाव जीते हुए है, 2006 में, 2009 में, और 2015 में, तो हम उन उमिर्वार से भी कहना चाहते हैं कि पहले जो आप 2009 और 2015 में चुनाव जीते हुए, तो जन्ता के बीच में क्या करते हैं, आप पच्छे साल का क्या क्यारकाल का हिसाब दे, और रहा गिया अभी जो एक दूसरे दल्व से भी उमिदबार है काउम्डरल से वो है पाहराट सूट उमिदबार कहा जाए उस उमिदबार के बारे में नहीं कुछ खाना चाहिए क्या कि इस उमिदबार में जाकर कर पूछी गागा कि इस मधबनी जिला में आप कितने दिन द इससे पाटि में उस्काइघ चुनाओंप लड़ते हैं तो जब पंचायत की जानता नकार देते हैं उसकाल को तो पंचायत पति निदी हुए जीते हुए उमिद्वार कुद अपने में नेता है और नेता का अपने आपको कैसे चुनेगा लेता तो उसकाल Neesis क्या कर सकते हैं उससे जादव देखिए किल आप नमांकन सभा में सुने हों गया कि कि हमारी नेता अधनिया स्री तेजसी प्रसाद जादव जी ने अपने बक्तव में बुले हैं कि जो बुलाब जादव है 2015 में जो टिकट मिला उपाइडा सूट उमिद्वार थे पार्टी में क्यार करता सक थे लेकिन आज तक पार्टी में स्रीफ सकडिये थे लेकिन वो रहते थे कहां पूना 2015 में आदर्निय श्री लालोपरसाद यादव जी और उस टेम महा गडवंदन थे जिसमें आरदेडी जदी और कॉंडेस साथ में मिलकर चुना लड़ रहते उस टेम टिकट मिला और उसके बाद बड़ी मेहनत के बाद आदर्निय श्री लालोपरसाद यादव जी उनको पार्लियामेंट के बाड़े में हमारे नेतावी ने बोले कि उसको हम टिकट दिये जब टिकट दिये तो अच्छा परफॉंसमेंस करते तो चुना जीतते उस टाइम क्यों नहीं चुना जीते और उनकी बेटी बिंदू गुलाव जादव जी अभी जो चेर्मेन बनी है वो महा गठवंदन अराश्टी जन्तादल के उमिदवार के रूप में बना है उसमें तमाम राश्टी जन्तादल के जिलापड़ सत थे और उसमें CPI CPI माले के भी जिलापड़ से जीत करके आयो भी आयो बर्तमान में वो लोग गठवंदन धर्म को निभाते हुए छपल में 49 47 भी's अम्भीका गुलाब को महा कर्णादल को दिने का की ते अम्भीका गुलाब को नहीं महा कर्णादल को बोट दिया अगयर राश्टी जन्तादल कर उम्हड़ नहीं होता तो पता नहीं पर जिस मिलता और जिस गिंदू गुलाब क्या करते हैं अम्भीका गुलाब की बारे में कर रहे हैं तो जनता समझ रही है कि जनता इसलिए समझ रही है कि भारे के चटल हाउस में नहीं चलेगा जो अम्भीका गुलाब जादव अपनी पंचायद परती नीधी और अपने मदवनी जिला के तमाम जनताओं को जो अभी संभोधन भी नहीं कर पाते हैं उस सदन में आवाद क्या उठाएंगे सबस्क्राइब परती नीधी समझ रहे हैं कि आज हमारे सतन से बाहर जो हमारी आवाज में आवाज में हमतो क्या कमी है वो नहीं आवाज बाहर में नहीं रखा जा रहा है तो सतन में क्या तो सबसे पहले जीतने के बाद उन जनपती नीधियों के लिए वो तमाम काम पूरे किये जाएंगे अपने सहीयोगी डबलू के साथ असमित सिना फर्स बिहार मदुबनी लोग यहां दिल्ली बंबई में घर पर खरीदते जा रहे हैं और एक ये सहाब है कि अपना घर बेच लिए बहा रिचायर्मेंट का पूरा पैसा लगा दिये थे दिल्ली में घर लेने के लिए अरे बाबुजी तो अपना एक नया घर खरीद भी तो रहे हैं ना नया घर खरीद रहे हैं कहां पूर्णिया में पूर्णिया में अरे बाबुजी इल्ली बंबई में घर खरीदना अच्छी बात है लेकिन अपने घर पे घर खरीदना बड़ी बात है देखिए, पुणिया में पणोर्मा सिटी और पणोर्मा हाइट दोनों जगा का अप्ष्ण प्लब है। देखिए और बुक कराये। मतलब? अपने शहर में अपना घर। जी बिलकुल, अब कीजे घर वापसी पूर्या के पैनोरोमा सिटी और पैनोरोमा हाइट में पैनोरोमा सिटी और पैनोरोमा हाइट आपके शहर में आपका अपना घर